हेलो एब्रीवन वेलकम तो दा यूट्यूब चैनल शुपसांती क्लासिच आज के इस वीडियो में हम इंग्लिश ग्रामर का एक इंपोर्टेंट टॉपिक नाउन पढ़ने जा रहे हैं इस वीडियो में नाउन की डेफिनिशन और काइंट्स आफ नाउन के बारे में हम जानेंगे तो आप सब नाउन की डेफिनिशन और काइंट्स आफ नाउन को पढ़ने के लिए हमारे इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं चलिए शुरू करते हैं Noun, N-O-U-N, Noun, Definition of Noun, D-E-F-I-N-I-T-I-O-N, Definition हम Noun की Definition सबसे पहले पढ़ते हैं, चलिए देखते हैं A noun is the name of a person, place, animal, thing, or idea इस line में कहा जा रहा है कि noun एक नाम है person का, place, animal, thing, or idea Noun is the name of person, place, animal, thing, or idea Example देखते हैं Example Student, Saroja, Dog, Nagpur, Book, Computer, Fridge, Joy, Truth, and Beauty E-T-C तो देखिए ये सब भी words noun है Down यहाँ देखिए एक लाइन और लिखाओ Noun is the naming words यहाँ से आपको पता चलेगा Noun क्या होता है Noun naming words होते हैं जितने भी naming words होते हैं वो सभी noun होते हैं तो हम ये समझ लें कि noun कोई भी नाम हो Every name is called noun किसी का भी नाम हो चाहे है वो person का नाम हो place का नाम हो animal, thing हो या हमारे मन में कुछ ideas आते हैं वो हो तो वो सभी जो होते हैं वो noun होता है यहाँ example से हमने clear कर लिया student ये एक नाम है student हम जो पढ़ाई करते हैं सिख्षा लेते हैं वो student होते हैं तो वो भी एक तरह से नाम हुआ तो वो student भी नाम है सरोजा ये girl का नाम है dog भी नाम है animal का नागपुर प्रेस है book भी नाम है computer भी नाम है fridge भी नाम है जो आईडिया है और truth भी आईडिया है और beauty भी एक आईडिया है हमारे बन में जो आईडिया जाते हैं विचार आते हैं भाव आते हैं वो भी एक तरह से नाउन होता है यहां देखिए एक sentence लिखा हुआ noun is the naming words तो noun एक naming word होता है तो आपको समझ में आ गया होगा कि noun क्या होता है किसी का भी नाम हो वो noun होता है यहां से फिर सिखबा definition देख लेते हैं noun is the name of person, place, animal, thing, or idea उमीद है आपको noun की definition समझ में आ गई होगी अब हम kinds of noun के बारे में पढ़ते हैं kinds of noun there are five kinds of noun noun की definition हम पहले पढ़ चुके अभी हम kinds of noun देखते हैं noun पांच प्रकार के होते हैं फर्स्ट प्रॉपर नाउन पी आर ओ पी ए आर प्रॉपर नाउन न ओ यू एन नाउन प्रॉपर नाउन सी ओ डबल एम ओ एन कॉमन न ओ यू एन नाउन कमन नाउन सेकंड हैं चामनन थर्स्त प्रॉपर नाउन सी ओ ढूल ए च ट आवी ए कल्सट अ एन कल्सट आ झालाउन न ओ यू नाउन कल्सट आउन इन प्रॉफर्थ मतर यू एन material noun and on noun material noun and fourth is one sorry fifth abstract noun a b s t r a c t abstract noun तो यह थे हमारे five type के noun फिर सेख बार देख लेते हैं proper noun common noun collective noun material noun and abstract noun यह five type के noun है इनके बार में हम full detail में हमारे next वीडियो में पढ़ेंगे आज के वीडियो में बस इतना ही आज के वीडियो में हमने noun का definition सीखा और kind of noun सीखें काइंड आफ नाउन को हम फुल डेटेल में हमारे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल शुप सांती क्लासेज को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए अपते दोस्तों में शेयर करिए कॉमेंट करिए थेंक्यू मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में तिल देम बाई बाई